Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं IEX, जहाँ पे कि एक जोरदार गिरावट देखने को मिला। साथ ही साथ बात करेंगे EASEMYTRIP के ऊपर और फिर बात करेंगे JM FINANCIAL SHARE के ऊपर। इन डिटेल में बात करने वाले हैं। वीडियो को आराम से लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको भी सभी पॉइंट्स बिल्कुल क्लियर हो जाए। आज के सेशन में अगर बात करेंगे तो IEX में एक जोरदार गिरावट देखने को मिला। बहुत ही जबरदस्त एक जाइंट कैंडल का फॉर्मेशन हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और एलेवेंथ ऑफ सितंबर से, इनफैक्ट अगर हम लोग बात करें टेंथ ऑफ सितंबर से जितना भी मूव हुआ, इस पूरे मूव को आज के कैंडल ने इंगल्फ कर लिया। तो एक जाइंट बियरिश इंगल्फिंग कैंडल का फॉर्मेशन हम लोगों को देखने को मिल रहा है। तो आखिर इतना बड़ा गिरावट क्यों देखने को मिल रहा है, चलिए इसके ऊपर हम लोग डिटेल में बात करते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उसको समझते हैं। लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट अपडेट्स हम लोग पोस्ट करते रहते हैं, जिससे कि आपको भी time to time important information मिलता रहेगा। जिस किसी भी चार्ट में ब्रेकआउट हो रहा है, जहां पे भी एक अच्छा चार्ट पैटर्न का ब्रेकआउट हो रहा है, कोई इंपॉर्टेंट जोन ब्रेक हो रहा है या फिर कहीं पे इंपॉर्टेंट जोन रीटेस्ट हो रहा है, साथ ही साथ डेली ब्रेकआउट स्टॉक, ये सभी स्टॉक्स जो है हम लोग रेगुलर बेसिस पे शेयर करते रहते हैं। और इनकेस अगर आप फिर भी खुद से नहीं ट्रेड कर पा रहे हैं तो फिर आप हमारे प्रीमियम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे कि आपको एग्जैक्टली गाइड किया जाएगा कौन से स्टॉक को बाई करना है, कौन से लेवल पे बाई करना है, क्या स्टॉप लॉस और टारगेट होने वाला है। सारा डिटेल आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चलिए बात करते हैं अब हम लोग IEX SHARE के ऊपर। तो आज एक जोरदार गिरावट देखने को मिला। इसके पीछे का सबसे बड़ा वजह है जो गवर्नमेंट जो है कपलिंग को, मार्केट कपलिंग को वापस से इम्प्लीमेंट करने के लिए ऐसा स्पेकुलेशन है या फिर ऐसा सोर्सेस के द्वारा इंफॉर्मेशन है जो फाइनेंशियल ईयर 25 के एंड तक जो है आपको मार्केट कपलिंग इंप्लीमेंट हो सकता है। अब मार्केट कपलिंग इंप्लीमेंट होने से क्या होगा, जो आपको जितने भी ग्रिड हैं उनके जो है रेट्स को कंपेयर किया जाएगा और जो है सिंगल रेट पे आपको एनी टाइम ट्रेड होगा, जिससे कि जो है आपके पास जो एक एक्स्ट्रा एडवांटेज रहता है आपके पास डिमांड सप्लाई का, वो एडवांटेज जो है यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको ख़त्म होगा। और अक्रॉस द एक्सचेंजेस जहाँ से भी आप इलेक्ट्रिसिटी परचेज करेंगे वहाँ से जो है आपको रेट सेम मिलेगा अक्रॉस इंडिया। और हालांकि अगर बात करेंगे जून क्वार्टर में जो कंपनी का IEX के मैनेजमेंट का कमेंट्री था, वहाँ पे उन्होंने ये बात बताया था जो जब गवर्नमेंट ने इसके ऊपर एक ट्रायल किया है तो अभी कोई भी कपलिंग का बेनिफिट गवर्नमेंट को नहीं मिला है, जिसकी वजह से जो है अभी और थोड़ा सा डिले हो सकता है। लेकिन वापस से अगर ये इन्फॉर्मेशन आया है तो गवर्नमेंट इसके ऊपर जरूर काम कर रहा है। तो अगर आज ना कल ये इम्प्लीमेंट होना है, किस रूप में इम्प्लीमेंट होगा, क्या इसका पॉलिसी होगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। और इसी वजह से जो है इस स्टॉक में हम लोगों को एक जोरदार गिरावट देखने को मिल रहा है। अभी अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे जो है मंथली कैंडल क्लोज होने को है। स्टॉक में नीचे के लेवल से एक अच्छा हम लोगों को तेजी देखने को मिला। लास्ट मंथ भी अगर बात करेंगे तो यहाँ पे एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ था। स्टॉक अभी भी बुलिश जोन में ही ट्रेड कर रहा है। एक अच्छा बेस के बाद स्टॉक यहाँ पे आपको अपसाइड मूव होना स्टार्ट हुआ है। एक रिट्रेसमेंट जरूर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। 200 के लेवल के आसपास जो है स्टॉक थोड़ा सा कंसोलिडेट कर सकता है। इससे पहले भी इस लेवल से सेलिंग प्रेशर आया था, तो ये एक अच्छा सप्लाई जोन है जहां से कि स्टॉक में गिरावट देखने को मिला था। सेम उसी लेवल से वापस से हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे 200 एंड 250 के रेंज में जो है टेक्निकली एक कंसोलिडेशन देखने को मिल सकता है। और अगर ये कंसोलिडेशन होता है तो डेफिनेटली जो है आगे के मूव के लिए भी अच्छा हो जाएगा, क्योंकि अगर यहाँ पे आपको एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न का फॉर्मेशन हो जाता है तो डेफिनेटली जब स्टॉक 250 के लेवल के ऊपर निकलेगा तो एक जोरदार तेजी इस स्टॉक में हम लोगों को देखने को मिल सकता है। तो अगर आप होल्ड कर रहे हैं तो यहाँ पे अभी इमीडिएट आपको पैनिक नहीं करना चाहिए, क्योंकि कपलिंग का न्यूज़ जो है ये आपको काफ़ी पहले से है। तो ऐसा मार्केट जो है हमेशा आपको इन सभी चीज़ों को डिस्काउंट करके चलता है। टेम्पररी न्यूज़ के बेसिस पे टेम्पररी इफेक्ट जरूर देखने को मिलता है। यहाँ पे एक सेलिंग के लिए रीजन चाहिए था और ये आपको एक न्यूज़ जो है ये एक नेगेटिव न्यूज़ की तरह काम किया और यहाँ पे एक सेलिंग प्रेशर दिखा, बट यहाँ पे आपको पैनिक नहीं करना चाहिए। अगर हम लोग ब्रोकरेज के ऊपर भी बात करेंगे तो ब्रोकरेज के रडार में जो है 13 एनालिस्ट जो कवर कर रहे हैं वहां पे 8 के द्वारा, यानी कि 8 एनालिस्ट ने यहाँ पे आपको बाय रेटिंग दिया है और जबकि दो एनालिस्ट का यहाँ पे होल्ड का रिकमेंडेशन है और तीन का सेल का रिकमेंडेशन है। तो मेजोरिटी जो है अभी भी आपको यहाँ पे बुलिश ही देखने को मिलेगा। तो एक बार यहाँ पे कंसोलिडेशन हो जाए, उसके बाद जब 250 के लेवल के ऊपर ब्रेकआउट होगा तो एक जोरदार तेजी देखने को मिल सकता है।
चलिए बात करते हैं दूसरे स्टॉक के ऊपर, EaseMyTrip. EaseMyTrip आज गैप डाउन ओपन हुआ और लगातार जो है स्टॉक नीचे ही ट्रेड किया, फाइनली अपने डे लो पे ही क्लोज हुआ। मार्केट क्लोज होने के बाद यहाँ पे भी एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आया है, जो ईज माई ट्रिप के प्रमोटर जो है निशांत पिट्टी, उन वो कल जो है आपको 15 करोड़ शेयर के ब्लॉक डील के थ्रू सेल करने वाले हैं, यानी कि 8.5% का स्टेक जो है उनके द्वारा रिड्यूस किया जाएगा। यहाँ पे जो एक्सपेक्टेड बायर है ये आपको मल्टीपल इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है और 580 करोड़ रुपया का ये पूरा ब्लॉक डील होने वाला है। अभी अगर बात करेंगे तो अभी जो है निशांत पिट्टी जी का 28.13% का स्टेक है, जो कि आपको 19.65 के आसपास का आपको रिड्यूस होके रह जाएगा। तो यहाँ पे एक मेजर हम लोगों को कल गिरावट देखने को मिल सकता है, क्योंकि जो फ्लोर प्राइस है वो है आपको 38 रुपीस के लेवल पे ये फ्लोर प्राइस होने वाला है। तो 38 रुपीस का लेवल आज के बाइंग प्राइस, आज के जो क्लोजिंग प्राइस है तकरीबन 41 रुपीस का, इससे 3 रुपीस नीचे यहाँ पे जो है आपको बाइंग होने जा रहा है। तो ये इंटरेस्टिंग लेवल ऑलरेडी पहले से बना हुआ है और अगर यहाँ पे आपको फर्दर गिरावट आता है 37 के नीचे, एक मेजर गिरावट इस स्टॉक में देखने को मिल सकता है। तो वापस से हम लोगों के लिए जो है कल का सेशन इंपॉर्टेंट हो जाएगा, जो 38 रुपीज़ से यहाँ पे बाइंग मोमेंटम आता है या फिर जो है स्टॉक 37 रुपीज़ के लेवल के नीचे निकल जाता है। अगर 37 के नीचे निकलता है तो फिर और मेजर गिरावट देखने को मिल सकता है। लास्ट स्टॉक की बात करेंगे, लास्ट स्टॉक है JM financial. JM financial के अगर मंथली चार्ट पे देखेंगे तो स्टॉक एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट दे रहा है। स्टॉक 2018 के बाद इस रेंज को क्रॉस कर रहा है। 2018 में लास्ट टाइम स्टॉक 125 के लेवल के नीचे सस्टेन करना स्टार्ट किया था और फाइनली आफ्टर 6 ईयर स्टॉक जो है इस लेवल के ऊपर सस्टेन करता हुआ मंथली चार्ट पे दिख रहा है। साथ ही साथ अगर वॉल्यूम को देखेंगे तो बहुत ही मैसिव वॉल्यूम यहाँ पे देखने को मिल रहा है। स्टॉक ऊपर की साइड में 190 की तरफ मूव कर सकता है अपने इस हाई को टच करने के लिए, जहां पे कि इस स्टॉक में हम लोगों को एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न का भी फॉर्मेशन देखने को मिल सकता है। तो अगर आप JM Financial के शेयर को होल्ड कर रहे हैं तो यहाँ पे कंटिन्यूअसली होल्ड करके रख सकते हैं। टारगेट जो है ऊपर की साइड में 190 का होना चाहिए। इनकेस अगर आप फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो थोड़ा सा जो है बाय ऑन डिप का आप यहाँ पे फॉर्मूला ले सकते हैं। स्टॉक अगर 125 140 के बीच में जैसे ही डिप करता है तो आप वहाँ पे बाय कर सकते हैं। आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट जो है बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।